हर्यना में कुंग्रिस नेता राहुल गांधी की विजय संकल्प यात्रा को लेकर भाजपा के रास्ट्री अव सचेव वबादली सीट से प्रत्याशी ओम प्रकाश धन्खड ने जोड़दार हमला बोला है बादली के गाओं मुड़ा खेडा में प्रेक्टर पर सवार होकर बड़े काफिली के साथ जन्संपर्क करने पहुंचे धन्खड ने कहा कि जब जब राहुल गांधी हर्यना में आते हैं तो हर्यना थोड़ा डर जाता है उन्होंने कहा कि हरिणा के किसानों की हजारों एकड जमीन राहुल गांधी के रिष्टेदारों के कारण गई हुई है अगर फिर से इनका राज आया तो इनके दामादों की चलेगी और किसान तो बिलकुल जमीन विहीन हो जाएंगे लोगों का प्यार मिल रहा है भरी दोपैरी में भी लोग खड़े हुए हैं और लोगों का बहुत ही अच्छा मन है बहुत चाओ से जोस से भरे हुए हैं आप चारों तरफ का माहूल अगर दिखाएंगे तो आपको जहान में आ जाएगा रात चार चार बज़े तक मुझे प्रचार करना पड़ता है ये लोगों के प्यार के कारण है आदी आदी रात में भी भीड़ खड़ी मिलती है मैं अभी बादन करता हूँ ऐसे सब लोगों का कर्टग्य हूँ जो इतना प्यार जता रहे हैं और मुझे लगता है कि बादली अलके ने मन बढ़ा लिया है ऐसे जबरदस्त वीजे बादली अलके से होने वाली है तो अभारी हो मैं इन लोगों का इतने प्यार के लिए इतने उद्गार के लिए इतने जोस के लिए मुझे जो बादली कर रहा है वो समेटने में मुझे जो है ना वो जो है जो है जो पड़ रहा है इतना प्यार बादली का मिल रहा है इतना ज्यादा प्यार मिल रहा है दरसल राहूल गांदी विधान सुबा चुनाफ को लेकर तीन दिवसिय हर्यना के दोरी पर हैं जो कि अलग लग विधान सभाओं में विजय संकल्प यात्रा निकाल कर जनता के कॉंग्रिस के प्रती गोलबंद करनी में लगे हुए हैं हाला कि दंखड का कहना है कि राहुल गांदी के आने से उल्टा कॉंग्रिस को ही नुकसान होगा क्यूंकि कॉंग्रिस की निताओं को देख किसानों को अपने जख्म याद आ जाते हैं बता दे कि ओंप्रकाश धंखड का बादली विधानसभा में चुना प्रचार जोरों पर है और उन्हें भारी जंसमर्थन भी मिल रहा है और जगए-जगए फूल मालाओं से स्वागत किया जा रहा है जजज़र के बादली से प्रवीन धंखड पंजाब के सिरी टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकान को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ध